हेलो मेरे प्यारे देस्तों नमस्कार आज लेकर रहे हूं आसाम के दूसरा एक फेमास रेसिपी हांदोग गुरी हांदोग गुरी के लिए लेना पड़ेगा बॉयल राइस मैंने यहां बॉयल रास लिया है लगबग इस काप की माप की हिसाब से 1 का थाल का हम पहले अच्राइस धोलेंगे और दोने के बार मैंने चलने लिया है चलने में चावल को रख डेंगे तक ही जोब पानी है वह छोड़ जाए याथ है रहे स्वाल में पानी रहना नहीं है कि हम इस फाल का पाउडर बनाना है अगर आपकी वहां धूप में सुखाने का असांच है मतलब सुखा सकते हो ता आप सुखा सकते हैं लेकिन यहां अभी में जहां हो ना विशा में इतनी गर्मी है कि रूम की अंदर ही ना ये च्छावल दस तू पंधरा में 10-15 मिन्स के अंदर ही बिल्कुल सुखाएगा मठेक तो लिए च्छावल को हमको को एक कराई में रोज सुखाना है जमकर रोज करना कर्ची को बिलकूल ही रोपता नहीं कि ऐसे करने से च्छावल में से बैखने का या दर रहता है ये चतक न आवास सुन रहे है गोल्देन कलर हो रहे है मतलब हो चुका है वह जली रोस हो को अभी क्या करें गैस के फ्रेम को आफ करेंगे और चावल को पूरी तरह से ठंदा होने के लिए खोड़ेंगे अबाद मैंने एक मिक्सर जा लिया और ऑष्में रोस्ते चावल को अभी पाउडर बनाएंगे तो चलिए इस सोल को हम बनाते हैं पाउडर ये बन चुका है पा बहुत ही healthy food है, मुझे पकाया है कि आप लोगों के पसंद आएगा, कोई भी आइना का जाद, ग्लास का जाद, या तो एर्टेट कॉंटेमर रदीजियों, मैंने भर खाद भी नहीं होगा, अभी खाया कहता जाता है, मैंने यहां 4 तेबल स्पून हांद गुरी लिए है, अभ गुर दही के साथ ही आसा में पसंद किया जाता है खाने के लिए, अभी सारे पाउडर को हम जो होट वाटर मिस्किया था, अभी आसी तरह से मीस करना है, गुर, चीनी या हानी किसी के साथ आप खा सकते है, मुझे दही के साथ पसंद है और जुलिया मिठा के साथ, तो मैं दही और यहां अपनी बेफास के लिए बना रहे हूं और यहां लेंगे में जुलिया मिठाए, अगर आपको जुलिया मिठाए क्या पता नहीं तो मेरा वीडियो डाली हुई है, प्लिक में डाल दोगे आप जरू देख लेजिएगा और यह है बिल्कुल खाले के लिए तय देख लेश्टी है और हर उमर का हर कोई खा सकते है यह रेडी है हंदव गुरी मुझे यकीन है आप लोगों को यह जरू पसंद आएगा यह सीपी मेरा यह सीपी कैसे लगया आप लोग जरू बताएगा कोमेंट कीजिएगा जरू तो चलिए आज तेस लेते हम आसाम का यह फेमराज हांदव गुरी जो टेडिशनल एक फूड है